दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल नवन्दू टेक में आज हम आपको बताएंगे कि यती आप अपने यूटूब चैनल पर कोई वीडियो ऐसा अप्लोड करते हैं जो कि आपके कैटोगोरी जो आप जिस कैटोगोरी का आपका चैनल है उससे अलग का वीडियो है तो आ पहने एंट्रेनिंग वीडियो बनाते होंगे अगर आप इंट्रेनिग वीडियो बनाते हैं ऑगर टेकनलाजी का वीडियो अपलोड करेंगे अगर उसमें आप nprise अपलोड करतेंगे तो उसका नोडिफीकेशन जब आपके सब्सक्राइबर के पास जाएगा तो वो subscriber धीरे-धीरे irritate हो जाएगा और उसके बाद वो या तो आपके notification को unsubscribe कर देगा और ऐसा भी आएगा कि एक time वो आपके notification पे आगे के वीडियोज के notification पे वो ध्यान नहीं देगा तो यदि कभी-कभी आप अपने चैनल पे कुछ ऐसा वीडियो भी upload करते हैं जो आपके चैनल के category से match नहीं करता है जिन वीडियोज से आप अपने चैनल पे व्यूज लेना चाहते हैं सब्सक्राइबर लेना चाहते हैं लेकिन उन वीडियोज का notification उन वीडियोज को आप अप अपने सब्सक्राइबर के पास notify नहीं करना चाहते हैं तो आप चाहें तो अपने सब्सक्राइबर को बीना notify किये हुए भी उन वीडियोज को upload कर सकते हैं और publish कर सकते हैं यह आप कैसे कर पाएंगे चलिए सुरू करते हैं दोस्तों इसके लिए हम सबसे पहले YouTube के home page पे जा जाएंगे यहां पर हम वीडियो में जाएंगे और और जिस भी वीडियो को आप चाहते हैं कि publish करें और उसका नोटिफिकेशन आपके सब्सक्राइबर के पास नहीं जाए उस वीडियो को आप प्राइवेट बनाकर upload करेंगे तो देख सकते हैं यह वीडियो हमने upload किया है म पर आप देख सकते हैं यह वीडियो जो है प्राइवेट के रूप में upload किया हुआ है तो ऐसा करने के लिए आप जिस भी वीडियो के साथ ऐसा करना होगा उसको प्राइवेट के रूप में upload करेंगे फिर देखें हम डीटेल के लिए इस पेंवाले आइकन पर क्लिक करेंग और यहां जो उपर में more का option है इस पर क्लिक करेंगे फिर हम scroll down करके नीचे आएंगे और नीचे एक option आपको दिखाई यहां पर पड़ेगा publish to the subscriptions, feed and allow notification to subscribers यह देखे चेक किया हुआ है अगर मैं अभी publish करूँगा तो जिन लोगों ने भी मेरे चैनल को subscribe करके all notification को on क्या होगा उनके पास इस video का notification जाएगा लेकिन यदि इस option को यदि हम uncheck कर देंगे जैसे देखे अभी मैं uncheck करके आपको दिखाता हूँ तो अब यदि मैं इस video को publish करूँगा तो इसका notification जो है मेरे subscribers के पास नहीं जाएगा और फिर भी यह video मेरे चैनल पे publish हो जाएगा और फिर यहां पे save button पे click कर देंगे तो दोस्तों इस तरह से यह video जो है मेरे चैनल पे publish हो चुका है लेकिन इसका notification मेरे subscribers के पास नहीं जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप यह काम कर पाएंगे तो आज के वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे हम लोगे अगले वीडियो में किसी नए topic के साथ तब तक के लिए नमस्कार